हेलो फ्रेंज आज मैं आपको 2016 की इंसेन एक मिस्ट्री कोरियन मूवी एक्स्प्रेंग करने वाला हूँ यहाँ पर एक लड़की को जबरदस्ती में लेज जया जाता है यह जो मूवी है बहुत ही ट्विस्ट आंट टन से भरी हुए है तो डायर्कली शुरू करते है मूवी स्टार्ड होती है और हमें दिखता है कि हमारी जो मेन कैरेक्टर है जिसका नाम है सुआ यह रस्ते से जायरी होती है जाते जाते हैं कुछ लोग उसे पकड़ लेते हैं और गाड़ी में डालते थे इसके बाद इसे mental hospital ले जाया जाता है इसे लोग वहाँ ले जाकर शौक विकराते थे यही खतम हो जाता है और हमारा next character हमें दिखता है इसका नाम है नामसू नामसू जो होता है तो एक channel के लिए वो काम करता है इसका special एक program होता है इसका program जो है बहुत ही successful हो गया है इसी वज़े से इसके आज interview चल रही है interview जब चल रहे होती है तो जो interviewer होता है उसकी assistant भहाँ आती है और उससे कहती है कि नामसू का जो program है वो fake है अभी अभी इसकी news broke होई है नामसू की पूरी repetition खराब हो चुके है तो यहाँ से वो चला जाता है अब हम देखते हैं कि एक साल गुजर चुका है चानल के boss ने नामसू को बूलवा होता है यह दोनों गाड़ी में बात कर रहे होते है यह जो चानल का boss है उससे कहे रहा होता है कि और एक नया program आया है तुम वो कर सकते हो यह तुमारे career के रिए अच्छा होगा नामसू को यह मनजूर में होता वो जो program कर रहा था वही program उसे चाहिए उसका जो नाम खराब होआ था यह program के director की वज़े से हुआ था इसमें इसका कोई भी हाथ नहीं था गल्ला stories इसके program पर सुनाएं गई थी पर इसे इसके बारे में कुछी पता नहीं था program director पर blame ना है तो इसलिए अपने आप पर इसने blame ले लिया था नामसू का यह program करना नहीं होता पर उसका boss समझाता है कि कोई भी program घटिया नहीं होता तुम उसे कैसे exude करते हो यह important होता है इसके बाद नामसू सोचता है और इसे करने के लिए agree हो जाता है यह जो program वो करने वाले होते है यह भूतो की बारे में होता है भूतो के investigation वेगरा वो करेंगे और इस वार program मनाने वाले होते है अब next scene में हम देखते है नामसू का boss और उसके एक assistance होती है यह सब discuss कर रहे होते है अब इनका जो program है यह उन्हें कोन से story करनी है यह वो select कर रहे होते है इनके बास बहुत सारी files वगरा होती है इसके बारे में वो बोल रहे होते है नामस को कोई भी पसंद नहीं आ रहा था तब ही वो एक जली होई diary दिखता है यह diary सुवान की होती है सुवान ठीक थी पर उसके मर्जी के खिलाफ उसे mental hospital में डाल दिया है यह इस diary में लिखा हुआ होता है यह जो hospital था एक साल पहले ही जल गया था इसी वज़े से यह diary भी जली हुई है नामसु अब decide करता है कि उसे यही अब story करनी है उसका boss मान नहीं रहा होता पर वो boss को कहता है कि execution important है उसे का dialogue उसे ही देता है अब सब team लेकर यह जले हुए mental hospital में आते है यहाँ पर थोड़े time तक रुखते है पर वहाँ एक आदमे बहुत ही धर जाता है उसने किसी को वहाँ देखा होता है जब नामसु इसे देखता है तो वहाँ एक जला हुआ आदमी होता है इसे फिर वो hospital में लिखा जाते है यह जो जला हुआ आदमी है यह hospital का ही nurse था जब सुवान mentor hospital में थी तब उसे ही इसने help किया था यह सब डायरे में लिखा हुआता है जब इसकी आइडेंटिटी नामसु को पता चल जाती है तो उसके पास हो जाता है वो सुवान का नाम लेता है उसे कहता है तो मैं अगर कुछ पता होगा तो तुम ब्लिंक करना यह जब सुवान का नाम सुनता है तो डिस्टब हो जाता है नामसु को फिर वहाँ से जाना पड़ता है अब नामसु को पता चल चुका है कि इस डायरे में जो भी सब लिखा है यह सचमुच में ऐसा ही हुआ है जो फायर मेंटल हॉस्पिटल में लगी थी तो आग के बारे में कोई भी किसी को जाता पता नहीं है यह सब चीजे नाम अपनी असिस्टन को खेता है जब नामसु और भी इन्वेस्टेशन करता है तो जो पुलिस ओफिसर मरा था यह सुवान के ही फादर थे सुवान ने अपने फादर को मारा है ऐसा उस पर शक था तो इसी वज़े से उसे मेंटल हॉस्पिटल में डाल दिया गया है इसे पहले भी वो मेंटल हॉस्पिटल में थी उसके फादर ने ही यहाँ उसे भरती करवाया था नामसु फिर एक मेंटल हॉस्पिटल ने पहुचता है नामसू फिर एक मेंडर हस्पिटल ने पहुचता है वहागा जो इंचाज होता है उसे मिलने नहीं दे रहा होता इसे सुवान से मिलना होता है तो वो उसे ब्लैक मेल करता है नामसू इस इंचाज हो कहता है कि आगर पुलिस को पता चला कि तुम्हारा नेफ्यू ड्रक्स करता है तो उने कैसा लगेगा ये इंचाज फिरटा जाता है और सुवान से उसे मिलने देता है नामसू फिर सुवान के बारे में पुच्छता है सुवान कुछ भी बात नहीं कर रही होती नामसू फिर उसे एक डायरी दिखाता है नामसू से कह रहा होता है कि वो पुलिस में है और उसे investigation करनी इसी वज़े से वो आया है नामसू फिर सुवान को अपनी सही identity पता देता है उसे ये भी कहता है कि ये जो डायरी है ये मुझे news channel में मिली थी नामसू जो ghost story उसे करनी थी उसके पीछे अपनी लगता का जो पुराना show था उसे उसमें वापस जाना है इसके बारे में अपने boss से वो बात करता है उसका boss मना कर रहा होता है नामसू से कहता है कि मेरा जो पुराना show है उसकी rating बहुत ही खराब जा रही है अगर वो फिर से वापस आ गया तो इसे ही हो सकता है नामसू अपने असिस्टन को फायर के बारे में सब कुछ पता करने के लिए बोलता है नामसू की असिस्टन फिर पता करकर कहती है कि जो पुलिस आफिसर मरा था यानि कि सुवान के फादर ये कभी भी कोई भी स्कैंडल में नहीं थे सुवान इनकी स्टेप डॉटर थी इनकी जो वाइफ है ये दो साल पहले ही मर गई थी नेक्स जे नामसू सुवान से मिलने के लिए जाता है उसे कहता है कि जो भी सब कुछ सच है ये तुमें बता देना चाहिए लोग इससे इंट्रेस्टेड है और सचोच में अगर तुमारे साथ वैसा हुआ होगा जैसा इस डायरे में लिखा है तो तुम यहां से फ्री हो सकती हो नामसू कहता है कि तुमारे सोरी पर में अभी बिलिव नहीं करता पर जब तुम सब कुछ सच बताओगी तो लोग इसमें इंट्रेस्टेड हो सकते हैं तुम यहां से बच कर जा सकती हो नब सुहान सब कुछ बताना स्टार्ट करती है किस तरह से उसे ले जाया गया था इस मेंटल होस्पिटल का जो इंचाज था यह बहुत ही जालिम था इसे पता था कि सुवान नॉर्मल है पर फिर भी इसे यहां रखा गया था यहां पर एक नर्स था जो अपने मूवी के फर्स में देखा था जो जला हुआ है यह सुवान को हेल्प करदा था इसे पता था कि सुवान नॉर्मल है जब सुवान गोलिया नहीं ले रही थी तो इस नर्स ने उसे बताया था कि अगर तुम गोलिया नहीं लोगी तो ये लोग तुमें बहुत ही तटपाएंगे सुवान ने जब इसे बताया कि वो सचमोज में ऐसी पागल लगे रहा कुछ भी नहीं है इस नर्स ने इसे यहां कहा था कि sharp object is mental hospital में allowed नहीं है तुम कुछ भी leak नहीं सकते इसके बाद जब सुवान mental hospital में थी तो वहाँ एक औरत उसे मिली थी इसने उसे पुझा था कि क्या तुम्हें यहां से बाहर निकलना है सुवान भी इसमें interested हो गई थी वो पागल वरत बोली थी कि यहां का जो इंचाज है इसके रूम में एक सिक्रेट डोरवे है यहां से तुम बाहर निकल सकती हो जब सुआन ने इसे पासवर्ट भुजा था तो यह कुछ ही बोली नहीं थी यह पागली थी तो कोई भी स्टोरी मेकप करी है ऐसे सुआन को लगा था अब जो नामसु इंवेस्टिकेशन कर रहा है तो इस पर और भी डाटा उसे मिल जाता है यहां नामसु को पता जलता है कि हॉस्पिटल का जो इंचाज था यह सुआन के फादर का जुनियर था सुआन के फादर को कोई भी स्कैंडल नहीं चाहिए था उनकी बेटी इंसेन थी इसी वज़े से उसने अपने जुनियर से हैप ली होगी यही रिजन होगा कि सुआन का नाम मेंटल हॉस्पिटल में जो पेशन्स थे इसमें नहीं था यहां कुछ ना कुछ तो गडबड थी तो यही उसे एक्स्प्लेन करता है इसके बाद सुआन की मदर जब मर गए तो सुआन के फादर को यानि की स्टेप फादर को अब बहुत सारे प्रॉपर्टी मिल गई थी यह भी बहुत ही सस्पिशियस होता है नामसु जब सुआन के पास फिर से आता है तो कहती है कि हस्पिटल का जो इंचार्ज था यह वहाँ के पेशन से अनेतिक शारीक संबन रखता था इस मेंटल हस्पिटल में रहना उसके लिए बहुत ही हार्ट था इसके बाद हम देखते है कि नामसु और उसके असिस्टन अब पता कर रहे होते है अगर सुआन मेंटल पेशन नहीं थी तो उसे क्यों वहाँ रखा गया था जब यह कुछ लोगों से बोलते है तब उन्हें एक लोग के बारे में पता चलता है अगर किसी आदमी के केरिट अगस उसे मेंटल होस्पिटर में भरती कराने के लिए साइन दे देते है तब उस आदमी के मर्ज़े खिलाब उसे वहाँ रखा जा सकता है यह बहुत ही घटिया लग होता है और इसके खिलाब लोग बहुत कुछ कर भी रहे होते है पर अभी भी यह चेंज नहीं हुआ होता कुछ लोगों ने इस पर आवाज उठाने के कोशिश की थी पर यह सब दबा दिया गया था कुछ साल पहले होस्पिटल का जो इंचार्ज था उस पर एक इंक्वाइरी बेटी हुई थी इस इंक्वाइरी को सुवान के जो फादर थे उन्हों ने सब निप्ता दिया था इसी वज़े से हॉस्पिटल का इंचार्ज इसको ओ करता था इसे वज़े से उसने इसे help किया था अब नांसों को पता करना होते है कि हॉस्पिटल की इंचार्ज पर inquiry क्यूबर्टी थी जिसकी वज़े से inquiry हुई थी उसके रिलेटू के पास ही जाते है वहाँ पर एक औरत होती है यह अब इन्हें कहती है कि मेरी फादर वहाँ थे इनका एक औरगन उन्हें निकाल दिया था मुझे जब यह पता चला तो मैंने उस पर केस की थी सुवान ने अपने डायरे में लिखा होता है कुछ लोग जो ओफरेशन ठेटर जाते है तो वहाँ से वापस ही नहीं आते है इसका मतलब है हॉस्पिटल का इंचाज लोगों के बार्स निकाल कर उसे सेल कर देता था हॉस्पिटल रेकॉर्ड्स में कुछ लोगों के नाम नहीं होते है इसका मदलब है जो लोग यहाँ आये थे उनका नाम ही नहीं था तो इनके अगर और्गन सेल कर देगा तो कोई भी केस विगराग कुछ भी नहीं होगा सुवान जिस कमरे में लॉक्ट अप थी उसके साइड में और ही कमरा था वह एक आदमी था जिसे बात कर सकती थी उसने इसी कहा था कि उसे पता है कि यहाँ बाहर के से निकलना है सुवान ने उससे जब पूछा तो उसने कहा कि मुझे शौर में आकर मिलना जब यह शौर में उसके पास गई तो इसे कुछ भी मालूम नहीं था और सिर्फ वो टाइम पस करना चाता था उसने सुवान को जगड लिया था तो सुवान ने उसे एक चाकू से मार दिया था जब सुवान ने उसे मार दिया तो सब हलचल मच गए इसके बाद होस्पेटल का इंचाज विगरा सब लोग उसके पास चले गए और सुवान वहाँ से निकल गए होस्पेटल का इंचाज का जो रूम था उसके पास वो आ गए वहाँ का जो सिकुरिटी कोड था यह उसे पता नहीं था पर उसे जो पहले पागल वारत मिली थी जिसने उसे पताया था इसने उसे अब यह सिकुरिटी कोड दे दिया था यह अंदर घुसी और सिक्रेट डोरवे उसे मिल गया इसे वो भार की दुनिया में आ गए पर यह ज़रा इंजोर्ट हो चुकी थी यह पागलों की तरह स्टीट से खुम रही थी यह पुलिस के बास गय और उसे इसने हिल्फ मांगा इससे लगा कि पुलिस अब इसे हॉस्पिटल लेकर जाएंगे वो इससे फिल से मेंटल असाहलम में लेकर गये अब जो हॉस्पिटल का इंचार्ज था इस्सबर बहुत ही चीडग गया था इसे फिर वो operation traitor में लेकर गया और इसके organ निकालने वाला था यह सब अम नामसो को बदा जल गया है तो यह सब चीज़े अपने boss को समझाता है इसका boss भी इसमें interested हो जाता है यह एक अच्छे story बन सकती है इसका boss फिर माल जाता है कि छोटा सा segment में तुम्हें दे सकता हो इसके बाद तुम्हें जो भी सब करना है यह तुम कर सकते हो अब नामसो को show के लिए footage चाहिए होता है तो swan के पास आता है swan से पुछता है यह क्या तुम्हारे father थे जिन्होंने तुम्हारे साथ यह सब किया था swan कहती कि मेरे father जब मैं छोटी थी तब ही मर गए थे कहरे होती है जो से कुछ भी याद नहीं आ रहा है इसके memory पर बहुत ही trace आ रहा है नामसो जो interview ले रहा होता है swan की वो अभी यही वो खतम कर देता है जो जला हुआ nurse था जो इन्हें सब कुछ बता सकता है यह भी hospital से फरार हो जाता है अब इनके पास बहुत ही बड़ी problem हो जाती है नामसो swan से फिर से मिलने जाता है तो swan अब इसे deny कर देती है इसके interview में वो question का answer नहीं देना चाती नामसो अब decide करता है कि swan को कुछ भी याद नहीं आ रहा है हम उसे help कर सकते हैं कुछ भी याद दिलाने के लिए उसके boss ने उसे जो special segment दिया होता है जिसमें उसे सब कुछ story बतानी होती है वो segment पर वो आते हैं और कुछ भी नहीं बताता वो सिर्फ अपने next week जो show होने वाला है इसको tease करता है यह जो show है यह उसके boss ने इसे करने के लिए permission नहीं दी है तो इस वज़े से इसका boss बहुत ही इस पर चिट जाता है नामसु कहता है next week तब मेरे पास बहुत सारी information आ जाएगी उसका boss उसे धमकी देता है कि अगर तुमने मुझे कुछ भी information नहीं दी तो यह बहुत ही बुरा हो सकता है अभी अभी नामसु ने जो सब show किया था वो सब swan देखती है के बाद internet पर सब खरपली मच जाती है mental hospital के पास बहुत सारे reporters वेगर आते है वो सब swan की interview लेना चाते है नामसु भी बहा होता है अंदर से एक आदमी आता है और नामसु का नाम लेता है अब swan नामसु से बात करना चाती है जो interview देने रही थी अब ये देने के लिए ready है नामसु सवan के पास जाता है तो वो कहता है कि जो nurse था वो hospital से भाग गया है swan नामसु से कहती है कि मैं तो जो सब कहा है उसमें और एक चीज़ थी जो मैंने तुम्हें नहीं बताई है ये कहती कि जो nurse था जिसे मैंने एक number दिया था ये number उसके boyfriend का था swan की help करने के लिए उसने बहुत सारा try किया था अलगल लोग को उसने contact किया था पर ये कुछ भी कर नहीं पाया था इसने nurse को भी call किया तो nurse बोला कि अगर तुम्हें इससे मिलना होगा तुम्हें mental hospital में आना पड़ेगा तुम directly यहां घुस नहीं सकते तो मुझे तुम्हें contact करना पड़ेगा जब swan का boyfriend इस mental hospital में पहुचा तो swan के organs वो निकालने वाले थे जो hospital का इंचार्ज था उसने swan के boyfriend को भी पकड़ लिया पहले swan के boyfriend की organs वो निकालेंगे यह उन्होंने decide किया जब उन्होंने swan का boyfriend को cut करने के लिए वहां रखा तभी hospital में आग लग गई यह जो आग लगी थी यह एक पागल औरत ने लगाई थी हमने देखा है कि इसे hospital के इंचार्ज के room का password पता था के अंदर खुस गई थी और candle से खेल रही थी इसी वाज़े से अब hospital में आग लग गई थी इस आग में hospital का जो इंचार्ज था उसे इन्होंने injure कर दिया था वो मरने वाला था पर swan के boyfriend को भी उसने पकड़ लिया था इसी आग में swan को boyfriend भी मर गया swan यहाँ से बचकर निकल गई थी नामसु फिर कहता है कि तुम जब बाहर निकली तुम तुमारे stepfather के आ गई उसके पास जाकर तुमने उसको मार दिया हमें पता है कि नामसु उस पर ज़्यादा बिलिव नहीं कर रहा था नामसु फिर कहता है कि तुम हमेशा से पागल थी इसी वज़े से तुमारे फादर ने तुम्हें वहाँ भरती कर वया था तुम जब बाहर निकले तो तुम्हें उनसे बदला लेना था और वो बदला तुमने ले भी लिया सुवान इस पर चीर जाती है वो कहती है कि तुम्हें कुछ भी पता नहीं है तुम्हें पता नहीं है कि मेरी मदर और मेरे साथ ये क्या करता था जब से छोटी थी तब से उसके फादर उसे अब भी उस करते थे सुवान फिर उसे कहती है कि मैंने उसे नहीं मारा है पर जब मैंने उन्हें वहाँ देखा तो पहले ही मरे हुए थे अब नाम सो इसका एक शो बनाता है और शो में यह सब जो स्टोरी थी यह सब कुछ बता देता है इसके बाद सुवान की जो केस थी इसमें इन्वेस्टेशन पूरी नहीं हुई थी क्योंकि सुवान एक mental patient की तरह बरताव कर रही थी जब पूरी जाच होती तब इन्हें पता चलता है कि सुवान के जो stepfather थे ये mentally unstable थे ये mental hospital से drugs वगरा मंगवाते थे जब ये मरे थे तब ये drugs ही कर रहे थे इन्होंने अपने आप से खुदखुशी कर ली थी इसके बाद सुवान की hearing होती है court अब decide करती है कि सुवान के खिलाप इनके पास पुरे evidence नहीं है तो अब इसे वो छोड़ देगी सुवान जब mental hospital से निकल थी है तो नामसू उससे लेने के लिए जाता है वो फिर उसे उसके घर छोड़ देता है सुवान जाते जाते अपने diary नामसू को दे देती है उसे गहती है कि mental hospital में कुछ भी लिखना allowed नहीं है अगर mental hospital में कुछ लिखना allowed नहीं है तो सुवान ने कैसे लिखा था नामसू अब सब जीजों पर सोचने लग जाता है अब हमें सचमूज में जो भी कुछ हुआ था ये दिखाये जाता है सुवान के जो फादर थे उसने सुवान की mother को mental hospital में रखा था वो एक्चुल में dead नहीं थी तो mental hospital में उसे रखा गया था जो भी सुवान ने कहा था कि mental hospital में उसके साथ क्या क्या हुआ ये सब उसकी mother के साथ हुआ था नर्स को जो number दिया गया था ये सुवान की mother नहीं दिया था सुवान ने बोला था कि उसे help करने के लिए उसका boyfriend आया पर ये boyfriend exist नहीं करता था ये जो number था ये सुवान का था तो उसकी mother को help करने के लिए सुवान ही वहा आई थी जो fire होई थी तो उसमें उसकी mother मर गई थी अपनी mother का बदला नेने के लिए उसने सचमुच में अपने father को मार दिया होता है इसने फिर ये diary plan की थी न्यूज चैनल को इसने diary भीची थी यानि कि इसकी फिर से inquiry हो जाए और इसने जो murder किया है ये अब इससे छूट जाए सचमुच में ऐसा है उसका plan अब successful हो जाता है अब last scene में camera की तरफ ये देखती है और ये ही culprit है ये ही movie end हो जाती है अगर आपको एफ वीडियो अच्छा लगाओगा तो प्लीज इस वीडियो को like कर दीजेगा मैं बहुत सारी ऐसी movies लेकर आता रहे तो तो प्लीज इस चैनल को subscribe पर दीजे और bell notification आइकोन दबाना भी मत भूलिये हम फिस से मिलेंगे और एक नई movie के साथ तब तके लिए thank you और आपने आपका ख्याल रखिये